जिस तरह से मनुश्य पूराने कपड़े उतार कर नई कपड़े पहनता है ठीक उसी तरह से बहुत से जीव जनतु भी हैसा करते हैं इन में सबसे पहला नाम आता है सरीस रूप जीवन यानि की स्नेक का साप को कैंचोल यानि की उसकी पुराने स्कीन उतारते हुए तो आपने सभी ने दिखा होगा साप की कैंचोल जंगलों में आसान इसे देखने को मिल जाती है लेकिन क्या आप कभी जानते है इसके पीछे की वज़र जानने की कोशिश की है आपने आकिर क्यों साप अपनी केंचोल उतारता है क्यों उसे जरुरत पड़ती है कि नई खाल की आज हम आपको बताएंगे कि आकिर साप के इस केंचोल उतारने के पीछे का सबसे बड़ा कारण यहाँ पारदर्शी सा दिखने वाला बहुत लंबा केंचोल है जो एक निच्चित समय और दोर में साप स्वयम छोड़ देता है साप को कोई आम जीव नहीं बलिकि धार्मिक दोर से चोड़ कर दिखा जाता है क्योंकि यह शिरु के गले में भी रहता है जैसे पुरानी तवचा के मृत होने के बाद नहीं तवचा उसकी जगर ले लेती है साप के साथ भी ऐसा ही कुछ होता है जब उसकी पुरानी तवचा मृत हो जाती है तो वहाँ अपना केंचोल उतार कर नहीं तवचा दारन कर लेता है केंचो लुतारने की प्रक्रिया साप के लिए बहुत फायदेमंद होती है ऐसा माना जाता है कि अपना केंचो लुतार कर साप अपने उम्बर बढ़ाता है जो साप निरंतर ऐसा करता है उन्हें अमरता प्राप्त हो जाती है साप की तवचा में अगर कोई भी खराबी या बीमारी लग जाती है तो जल्द से जल्द अपना केंचोल उतारने के कोशिश करता है इससे उसे नई और साफ तवचा मिल जाती है यह उसे किसी भी संक्रमन से भी मुक्त करती है सामन्य रूप से एक धामन साप अपने जीवन में 3-4 बार केंचोल उतारता है लेकिन साप अपने पूरे जीवन में कितनी बार केंचोल उतारेगा यह बात उसकी उम्ड स्वास्त उसके आसपास के रहने की जगव पर निर्भर करती है NMN News की रिपोर्ट